जो marginal physical productivity of the labour है, ये निगेटिव स्लोप होने का इसका एकमात्र रीजन है कि जैसे जैसे नंबर ऑफ द लेबर्स को हम बढ़ाते चले जाएँगे, नंबर ऑफ द लेबर बढ़ने के परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में उसकी सीमांत उत्पादकता लगातार कम होती चली जाएगी। ठीक है, तो marginal physical productivity of the labour very important component बन जाता है, जो हमारा क्लासिकल अप्रोच हो जाता है। तो मैंने एक पॉइंट आपके साथ डिस्कस किया कि श्रम की जो मांग होती है, श्रम की मांग व्युत्पन्न मांग है, व्युत्पन्न मांग ड्राइव्ड डिमांड है। ड्राइव्ड डिमांड का मतलब क्या हुआ, यह टेक्निकल वर्ड है, टेक्निकल टर्मोलॉजी है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ड्राइव डिमांड का मतलब होता है कि अगर अर्थव्यवस्था में वस्तुओं की मांग बढ़ेगी, वस्तुओं की मांग बढ़ेगी, ठीक है, तो वस्तुओं की मांग बढ़ने से उत्पादक श्रमिकों की मांग को बढ़ा देगा, उत्पादक श्रमिकों की मांग को बढ़ा देगा। और श्रमिकों की मांग वास्तव में डिपेंड किस पे करती है, वस्तुओं की मांग पे। इसलिए श्रम की मांग को हम लोग ड्राइव डिमांड या व्युत्पन्न मांग पर आधारित कहते हैं। एक पूरक मांग होती है, आपने सुना होगा, एक स्थानापन्न मांग भी होती है, बट ना तो ये सब्स्टिट्यूट डिमांड होगी, ना तो कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड होगी, it will be drive demand होगी। ठीक है, तो ड्राइव डिमांड का मतलब होता है कि अर्थव्यवस्था में वस्तुओं तथा सेवाओं की मांग बढ़ने के कारण श्रम बाजार में श्रमिकों की मांग एक उत्पादक बढ़ाता है, ऐसे श्रमिक की मांग नहीं बढ़ेगी बाजार में। ठीक है, और श्रम जो वस्तुओं की मांग होती है वो डायरेक्ट डिमांड होती है। डायरेक्ट डिमांड का मतलब होता है कि लोगों के पास पैसे आते हैं, पैसे आते हैं तुरंत कहते हैं कि मोबाइल फोन हमको चाहिए, हमको पेन चाहिए, हमें कॉपी चाहिए, तो ये that is called direct demand. Direct demand क्या होती है, वो क्या होता है, जो डिमांड होती है इट इज कनेक्टेड विथ, जो ये, ये डिमांड फंक्शन है it is connected with income और प्राइस, ये डायरेक्ट डिमांड होती है। बट श्रम की जो डिमांड होती है, demand of labour, it is determined by the demand of product and demand of product is determined by the income of the family. तो एक कॉन्सेप्ट याद रखना कि श्रम की मांग अर्थव्यवस्था में डायरेक्ट कभी नहीं होती है। श्रम की मांग जो होती है वो इनडायरेक्टली होती है।
इसलिए अगर हम अर्थव्यवस्था में रोजगार को स्थापित करना चाहते हैं तो रोजगार को स्थापित करने के लिए हमको केवल कंपनियों को लगाने से काम नहीं चलेगा, हमको अर्थव्यवस्था में वस्तुओं के लिए मांग पैदा करनी पड़ेगी। जब अर्थव्यवस्था में वस्तुओं की मांग पैदा होगी तो उसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में डिमांड बढ़ेगी वस्तुओं की, और वो प्रोड्यूसर जब डिमांड बढ़ेगी तो वस्तुओं को जनरेट करने के लिए हमें ज्यादा श्रमिकों की आवश्यकता पड़ेगी, और यही श्रमिक क्या हो जाएँगे, रोजगार में आएँगे। दूसरी बात मैं जो आपके साथ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की बात कर रहा हूं, सीमांत भौतिक उत्पादकता की बात कल से कर रहा हूं। सीमांत भौतिक उत्पादकता कल से मैंने आपके साथ ये डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। Marginal physical productivity of the labour, marginal physical productivity of the labour का मतलब होता है कि जब किसी उत्पादन प्रक्रिया में, जब किसी उत्पादन प्रक्रिया में एक से अधिक श्रमिकों को हम लगाते हैं, श्रमिकों की इकाइयों को बढ़ाते हैं, श्रमिकों की इकाइयों को बढ़ाते हैं तो उनकी उत्पादकता कम होती चली जाती है। डिमिनिशिंग लॉ ऑफ रिटर्न आपने देखा होगा, ठीक है। मुझसे कहिए, पहली क्लास में बहुत अच्छा कराऊँगा, दूसरी क्लास थोड़ी सी क्वालिटी डाउन होगी, तीसरी क्लास और क्वालिटी डाउन हो सकती है, चौथी क्लास और डाउन हो जाएगी, बिकॉज ऑफ, क्योंकि मेरी फिजिकल प्रोडक्टिविटी कंटिन्यू डिक्लाइन होती चली जाएगी। इसलिए जो marginal physical productivity of the labour है that have the negative slope. इसलिए सीमांत भौतिक उत्पादकता का जो ढाल होता है वो ऋणात्मक पाया जाता है, और ऋणात्मकता यही बताती है कि अर्थव्यवस्था में जैसे नंबर ऑफ द लेबर्स लगाते चले जाओगे, नंबर ऑफ द लेबर लगाने से क्या होता है कि अर्थव्यवस्था में सीमांत ह्रासमान नियम काम करने लगता है। इसलिए marginal physical productivity of the labour, वो उसका जो स्लोप पाया गया वो स्लोप आपकी निगेटिव स्लोप था। निगेटिव स्लोप का मतलब होता है कुछ ऐसा स्लोप पाया गया marginal physical productivity of the labour का कि पहले श्रमिक जो हमने पहला श्रमिक लगाया, वन श्रमिक लगाया, उसकी फिजिकल प्रोडक्टिविटी ज्यादा थी। Suppose that that have the 10 unit productivity, but another जो हमने श्रमिक लगाया, एनदर श्रमिक लगाने के परिणाम स्वरूप जो सेकंड हमने श्रमिक लगाया उसकी मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी डिक्लाइन कर जाती है।
तीसरे श्रमिक को जब हमने लगाया, थर्ड श्रमिक को लगाने के बाद उसकी प्रोडक्टिविटी और डिक्लाइन कर गई, suppose that it is five. Next श्रमिक को हमने और लगाया, नेक्स्ट श्रमिक को और लगाने का मतलब क्या हुआ कि इसकी फिजिकल प्रोडक्टिविटी और डिक्लाइन कर गई। अगले श्रमिक को लगाया और प्रोडक्टिविटी डिक्लाइन कर गई। तो जो marginal physical productivity of the labour है, जैसे जैसे एक फर्म में श्रमिकों की संख्या बढ़ाते चले जाएँगे उसकी मिल, जस्ट वन मिनट, सभी को पीपीटी विजुअल है? प्लीज बताइएगा, पीपीटी विजुअल है सभी को? तो मैं आपसे ये बता रहा था कि जैसे जैसे नंबर ऑफ द लेबर किसी फर्म में लगाए जाते हैं, number of the labour firm में लगाने के बाद उससे मिलने वाली जो प्रोडक्टिविटी होती है वो कंटिन्यू डिक्लाइन करती चली जाती है। डिक्लाइन करने का मतलब क्या होता है? डिक्लाइन करने का मतलब यह होता है कि पहला जो श्रमिक होता है उसकी सीमांत उत्पादकता ज्यादा है, देखिए हाई है, लेकिन जब हमने दूसरे श्रमिक को लगाया तो दूसरे श्रमिक से हमें उसकी सीमांत उत्पादकता केवल हमको कितनी मिली, नाइन मिलती है। तीसरे श्रमिक को हमने लगाया, उत्पादकता डिक्लाइन करके फाइव मिलती है। चौथे श्रमिक को लगाया, उससे उत्पादकता गिर करके फोर मिलती है। पांचवें श्रमिक को हमने लगाया, उससे उत्पादकता डिक्लाइन करने के बाद कम मिलती है। एक प्रोड्यूसर केवल उतने श्रमिकों को ही लगाएगा, उतने ही श्रमिकों की डिमांड करेगा जिसकी मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी जो है वो उसके वेज के बराबर हो जाए। मान लीजिए मैंने आपको पांचवा श्रमिक लगाया और उससे मिलने वाली उत्पादकता तीन यूनिट है और बाजार में मैंने इस तीन यूनिट को बेचा पचास रुपए की रेट से, पचास रुपए की रेट से बेचने के बाद मुझे डेढ़ सौ रुपये मिला इनकम, तो मैं किसी श्रमिक को वेज जो होगा वो डेढ़ सौ रुपए से ज्यादा नहीं दे सकता हूं। ठीक है, सीमांतवादी सिद्धांत क्या कहता है? सीमांतवादी सिद्धांत कहता है कि किसी श्रमिक की यानी सीमांत श्रमिक के उत्पादकता के बराबर ही मजदूरी दी जाती है।
ठीक है, सीमांत श्रमिक मेरा क्या है, इस ग्राफ में मेरा सीमांत श्रमिक पाँच है, तो पांचवें श्रमिक से जो प्राप्त होने वाली उत्पादकता है वो थ्री यूनिट है। तो ये थ्री यूनिट की उत्पादकता से मुझे रेवेन्यू कितना मिला, रेवेन्यू जनरेट हुआ मेरा डेढ़ सौ इकाइयां, और डेढ़ सौ इकाई मुझे रेवेन्यू जनरेट हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि सीमांत श्रमिक की उत्पादकता कितनी है, मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी तीन है, और उसको मैंने बाजार मूल्य से जब मल्टीप्लाई कर दिया तो मुझे डेढ़ सौ रुपए मिल जाता है, यानी तीस जो पांचवा श्रमिक है वो मुझे मेरे रेवेन्यू में डेढ़ सौ रुपए ऐड कर रहा है। तो मैं सारे श्रमिकों को, ऐसे तो है नहीं कि पहले श्रमिक से ज्यादा सीमांत उत्पादकता है तो मैं उसको ज्यादा दे दूं, दूसरे श्रमिक से सीमांत उत्पादकता कम है तो मैं उसको कम दे दूं, तीसरे श्रमिक से और उत्पादकता नहीं, सारे श्रमिकों को मैं बराबर दूंगा। सीमांत उत्पादकता सिद्धांत यह कहता है कि एक प्रोड्यूसर क्या करता है, सीमांत उत्पादकता के बराबर ही सभी को पेमेंट करता है। तो मैंने यहां पर हाईलाइटर लगा दिया कि इतना भुगतान सबको वो करेगा। ठीक है, तो अब प्रश्न यही बनता, जैसे कल एक प्रश्न मेरे पास आया था कि सर सब उठा करके दे देगा तो उसके पास बचेगा क्या। हमने क्या बोला, सीमांत उत्पादकता के बराबर देगा तो पांचवें श्रमिक से उसे कुछ नहीं बचेगा। बट पहले श्रमिक से देखिए दस यूनिट का उत्पादन वो कर रहा था और दिया कितना, तीन यूनिट के बराबर उसको वेच दे रहा है। देखो मजदूरी तीन यूनिट के बराबर दे रहा, तो उसके पास सात यूनिट की रेवेन्यू क्या हो जाती है, एक प्रोड्यूसर के पास रिजर्व हो जाती है एज अ प्रॉफिट। ठीक है, तो यानी पहले श्रमिक से उसे सात यूनिट का प्रॉफिट मिला। सात यूनिट को बाजार में एक यूनिट का दाम पचास रुपए है तो सात पना पैंतीस, साढ़े तीन सौ रुपए उसने श्रमिक से कमा लिए। यानी श्रमिक ने पांच सौ रुपए की रेवेन्यू दिया, देखो दस यूनिट उत्पादन किया उस श्रमिक ने, पहले श्रमिक ने, और जिसमें से तीन यूनिट के बराबर उसको वेतन दे दिया गया, बाकी सात यूनिट जो बचा उस सात यूनिट क्या हुआ, प्रोड्यूसर का प्रॉफिट हो गया। वहीं दूसरे श्रमिक से देखिए उसने उत्पादन नौ इकाई का करके दिया, लेकिन हम वेतन तो सबका समान दे रहे हैं तीन यूनिट के बराबर, तो अर्थात उसको क्या हुआ, छह यूनिट का हमने उससे बेनिफिट लिया और छह यूनिट का बेनिफिट को पचास से मल्टीप्लाई किया, छह पंचे तीस, तीन सौ रुपए हमने उस श्रमिक से कमा लिया एज अ प्रॉफिट। इसी प्रकार हमने तीसरे श्रमिक से कितना कमाया, तीसरे श्रमिक से पांच यूनिट कमाया, जिसमें से तीन यूनिट के बराबर वेतन दे दिया और दो यूनिट के बराबर हमने प्रॉफिट कर लिया। केवल सीमांत श्रमिक ऐसा होता है जिससे एक प्रोड्यूसर को प्रॉफिट शून्य मिलता है।
ये सीमांत उत्पादकता सिद्धांत कहलाता है कि एक श्रमिक की जो वो वेज होता है, ठीक है, वो मार्जिनल फ़िज़िकल प्रोडक्टिविटी के बराबर डिटरमाइन किया जाता है और ये वेज सभी श्रमिकों को बराबर दिया जाता। आप देखिए जाके, ये आप थोड़ा कंपनी में कहोगे कि that is he is first labour, ये पहला श्रमिक है तो इसको ज़्यादा वेतन दे दो, ये दूसरा श्रमिक है इसको कम वेतन दे दो। नहीं, जो सैलरी होगी, जो वेतन होगा कंपनी का, वो सभी के लिए समान रहेगा और वो कैस कितने के बराबर रहेगा, वो marginal physical productivity of labour के बराबर रहेगा। That is very important point हो जाएगा, ठीक है। तो मार्जिनल फ़िज़िकल प्रोडक्टिविटी के बराबर एक श्रमिक को भुगतान मिलता है, ठीक है। तो अन्य यानी सीमांत श्रमिक से हमें कोई लाभ नहीं मिलता, बल्कि अन्य श्रमिकों से एक उत्पादक को लाभ प्राप्त होता है, ठीक है। इसी को क्लासिकल अप्रोच आगे बढ़ाता है और आगे बढ़ाने के बाद उन्होंने कहा कि जो हमारा वेतन होता है marginal physical productivity of the labour, इसमें हमने बाजार मूल्य को गुणा कर दिया और हमको क्या निकल करके आया, हमको वेज निकल करके आया, हमको वेज निकल करके आया, ठीक है। जैसे एक श्रमिक तीन यूनिट का सीमांत श्रमिक ने कितना उत्पादन किया, तीन यूनिट का उत्पादन किया, उसकी मार्जिनल फ़िज़िकल प्रोडक्टिविटी तीन थी, उसका प्राइस क्या था, फिफ्टी था, तो हमने उसके बराबर वेज दे दिया। तो ये आपने देखा होगा, ठीक है। यही प्रश्न मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था कि जो वेज होता है वो सीमांत श्रमिक की उसकी उत्पादकता को बाजार में बेचने के बाद जो कुछ मिलता है उसको हम लोग वेतन के रूप में सभी श्रमिकों को देते, वही के बराबर, ठीक है। तो एक क्वेश्चन जो कल पूछा गया था शायद उसका जवाब आपको मिल गया होगा। अब दूसरा प्रश्न बनता है कि जो मजदूरी होती है वो दो प्रकार की मजदूरी होती है। एक मजदूरी जो होती है वो मौद्रिक मजदूरी होती है, जो एक मजदूरी होती है जो मौद्रिक मजदूरी होती है, और दूसरी जो मजदूरी होती है वो आपके पास वास्तविक मजदूरी होती है, वास्तविक मजदूरी होती है। इसको मोनेटरी वेज के नाम से जानते हैं और इसको रियल वेज के नाम से जानते हैं। दोनों का डिफरेंस याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी काम में जाते हो, ठीक है, केवल आपको मुद्रा के रूप में भुगतान कर दिया जाता है तो वो आपकी मोनेटरी वेज होगी, मौद्रिक मजदूरी होगी, ठीक है। आप गए, ठीक है, कहीं पर काम करने गए, आपको दिन में लेबर का काम किए, ठीक है, आपने मनरेगा में काम किया, आपने खुदाई किया, शाम को आपको मुद्रा मिल गई और वो मुद्रा आपकी मौद्रिक मजदूरी कहलाएगी। लेकिन रियल वेज क्या होता है? आपको मौद्रिक मजदूरी के अलावा आवास उपलब्ध कराया जाता है, ठीक है, आपको पेंशन उपलब्ध कराया जाता है, आपको चिकित्सा उपलब्ध कराया जाता है, आपके बच्चों की स्कूल फीस माफ की जाती है। इस तरह करके कई स्कीम्स आपको दिया जाता है, ठीक है। तो इस केस में रियल वेज के अंतर्गत क्या होता है, मौद्रिक वेज, मॉनेटरी वेज प्लस आपके पास सुख सुविधाएँ या एडिशनल थिंग्स जोड़े जाते हैं। एडिशनल थिंग्स जैसे कंपनी की बस आती है वो लेकर के आपको जाती है, ये भी एडिशनल थिंग्स होती है, ठीक है। आपके बच्चों का रिजर्वेशन हो जाता है, जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद में पढ़ाने वाले प्रोफेसर्स हैं, मान लीजिए उनके बच्चों के लिए कुछ कोटा निर्धारित हो गया। तो कभी-कभी मॉनेटरी वेज ज्यादा होती है, ठीक है, आपको यहां पर मॉनेटरी वेज क्या होती है, कम दिखाई पड़ सकती है, अरे हमको तो मात्र फोर्टी थाउजेंड मिल रहा, बट जो आपकी एडिशनल सर्विस है जो गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड कर रहा है उसका टोटल वॉल्यूम आपको बहुत बेनिफिटेड कर देता है। गवर्नमेंट जॉब में आज यही है, गवर्नमेंट जॉब में रियल वेज बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। प्राइवेट जॉब में मॉनेटरी वेज ज्यादा होता, प्राइवेट कंपनी में आप काम करिए वो केवल आपको वेतन देगा, ना तो आवास की व्यवस्था आपको करेगा, ना तो आपकी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा, ना तो आपको ट्रैवल के लिए बात करेगा, कहाँ जाना कहाँ नहीं जाना है। तो इसीलिए लोग गवर्नमेंट जॉब को इस समय ज्यादा पसंद कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर मॉनेटरी वेज तो कम है, लेकिन उसको उससे मिलने वाली सुविधाएं जैसे अवकाश की सुविधाएं, ठीक है, हॉस्पिटल की सुविधाएं, ठीक है, आवास की सुविधाएं, बहुत प्रकार के बेनिफिट हैं जो यहां पर प्रोवाइड किए जाते हैं। तो क्लासिकल अप्रोच ने यह कहा था कि जो डिमांड ऑफ लेबर होता है वो मॉनेटरी वेज का फंक्शन नहीं पाया जाता, वो मौद्रिक मजदूरी का फलन नहीं होता है। उन्होंने कहा कि वास्तव में ये रियल वेज का फंक्शन होता है और रियल वेज पे डिपेंड करता है। और रियल वेज को उन्होंने डिफाइन किया कि रियल वेज निकालने के लिए आपको मौद्रिक मजदूरी जो आपकी मॉनेटरी वेज है उसको प्राइस से गुणा, प्राइस से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो प्राइस से डिवाइड करने के बाद आपको रियल वेज निकल करके आ जाएगा। मतलब रियल वेज क्या होगा, रियल वेज इक्वल टू क्या होगा, monetary wage upon price of the market, ठीक है। अगर याद रखना, अब ये फलन को बहुत केयरफुली आपको ध्यान देना है, मैं इसीलिए इस टॉपिक को आज दोबारा रिपीट कर रहा हूं क्योंकि मुझे लग रहा था कुछ टॉपिक्स हैं जो आपको डिस्कशन करना जरूरी है।
अब इस फलन में एक चीज ध्यान से गौर करने वाली बात क्या है कि अगर कंपनी आपकी मॉनेटरी वेज बढ़ा रही है तो निश्चित रूप से आपकी रियल वेज बढ़ती जा रही है। That have the positive correlation between real wage क्या होता, मॉनेटरी वेज के साथ धनात्मक सा संबंध पाया जा रहा है यहां पर। अगर मॉनेटरी वेज बढ़ रही है तो रियल वेज आपकी निश्चित रूप से बढ़ेगी, और अगर आपकी मॉनेटरी वेज कम हो रही है तो रियल वेज भी आपकी कम हो जाएगी। ठीक है, लेकिन एक पॉइंट यहां पर बड़ा इंपॉर्टेंट है जो हमको सोसाइटी में देखने को मिलता है, that is the relationship between real wage, real wage का रिलेशनशिप मॉनेटरी, आपका ये मॉनेटरी वेज हो गया एंड आपका प्राइस। तो यहां पर जो रिलेशनशिप हम देख रहे हैं कि प्राइस का रियल वेज के साथ निगेटिव रिलेशनशिप है, इनवर्स रिलेशनशिप है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर सोसाइटी में, अगर मार्केट में प्राइस ऑफ द कमोडिटी बढ़ेगी तो रियल वेज का मान कम होता चला जाएगा। ठीक है, अगर सोसाइटी में ज्यादा मूल्य में वृद्धि होती जा रही है तो रियल वेज आपका कंटिन्यू डिक्लाइन होता जाएगा। और जब रियल वेज डिक्लाइन करेगा तो मैंने आपके साथ बोला था कि डिमांड ऑफ जो लेबर होती है यानी डीएल होती है, it is function of real wage, it is function of real wage. और it is function of real wage का मतलब क्या होता है कि अगर इकोनॉमी में रियल वेज आपकी कम होगी, वास्तविक मजदूरी कम होगी, तो निश्चित रूप से, ठीक है, रियल मजदूरी आपकी कम होगी, तो डिमांड ऑफ लेबर क्या हो जाएगा, वो बढ़ेगा। ठीक है, डिमांड ऑफ लेबर आपके पास क्योंकि निगेटिव रिलेशनशिप हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि लोग कम रियल वेज पे काम करना पसंद नहीं करेंगे। आप दूसरा फंक्शन देखिए कि जो सप्लाई ऑफ लेबर है it is also function of real wage, और रियल वेज में जब आपकी रियल वेज कम होगी तो श्रमिक कम काम करना चाहेंगे कंपनियों में, भाई हम नहीं जा रहे हैं क्योंकि प्राइस मार्केट में बढ़ रहा है और रियल वेज एक्चुअल में कम हो रही है। और जब रियल वेज एक्चुअल में कम हो रही है तो निश्चित रूप से आप या हम नहीं काम करना पसंद करेंगे, रहने तो हम गांव में ठीक है। सूरत बंबई में लोग जाते हैं काम करने, रियल वेज वहां मौद्रिक मजदूरी दी जाती है। वो कहते हैं कि हमको कमरे का किराया, ठीक है, मान लो हमको टेन थाउजेंड देते हैं, सपोज दैट टेन थाउजेंड देने के बाद हमारा कमरे का किराया टू थाउजेंड थ्री थाउजेंड हो गया, फूडिंग का फोर थाउजेंड हो गया, ठीक है, हमारे पॉकेट मनी का हो गया, ट्रांसपोर्ट का हो गया, मेरे पास जीरो अमाउंट बचता है। तो आखिर मैं क्यों काम करूंगा, क्योंकि टेन थाउजेंड तो केवल मेरा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मेंटेन करने में खर्च हो जाता है, वो सर्वाइवल एक्सपेंडिचर है मेरे। तो मुझे उतनी दूर जाकर के सूरत बंबई कमाने का क्या मतलब होता है जब मेरे एक पास एक पॉकेट में एक रुपए नहीं बचता फॉर द फ्यूचर एक्सपेंसेस के लिए।
इसलिए वो लोग क्या करते हैं, दस हजार या पंद्रह हजार के वेतन में वहाँ पर काम करना नहीं पसंद करते हैं, क्योंकि जो प्राइस है वो बढ़ता जा रहा है और रियल वेज कम होती चली जाती है। रियल वेज कम होने से सप्लाई ऑफ लेबर कम हो जाती है, हम नहीं जाएँगे काम करने। जब हम नहीं जाएँगे काम करने वो बोलते हैं, तो निश्चित रूप से इसका मतलब होता है कि जो मिनिमम वेज है वो फिफ्टीन थाउजेंड से अगर कम होगा तो इकोनॉमी में लोग काम करने को तैयार ही नहीं हो रहे हैं। वो कहते हैं हम गाँव में काम कर लेंगे, बिकॉज वहाँ पर रियल वेज ज्यादा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर एडिशनल सर्विसेज, जैसे मकान आपका है, खेत में गेहूँ चावल आपके घर में होता है, आपको कहीं परचेज करना नहीं है, तो इसलिए वहाँ पर प्राइस का इंपैक्ट आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। परिणाम स्वरूप क्या हो जाएगा, रियल वेज गाँव में ज्यादा रहेगा, और जब रियल वेज ज्यादा रहेगा तो आप वहाँ पर सप्लाई करना पसंद करोगे जहाँ पर आपका आवास है। इसलिए गाँव से लोग नहीं जाते, कहते कि हम खेती कर लेंगे, क्योंकि खेती करने के बाद हम कुछ एडिशनल कर लेंगे, छोटी सी दुकान खोल लेंगे, क्योंकि वो जो सेविंग होगी वो हमारे फ्यूचर एक्सपेंसेस के लिए सफिशियंट होगी। और वो बेरोजगार की अपेक्षा, मतलब इस तरह के पंद्रह हजार की जॉब, दस हजार की जॉब करने की अपेक्षा गाँव में एक छोटी सी दुकान पे बैठना ज़्यादा उपयुक्त समझते हैं, क्योंकि रियल वेज वहां पर उनकी ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, तो ये आपका एक रिलेशनशिप पाया जाता है कि जब मार्केट में प्राइस बढ़ता है, प्राइस आपने देखा होगा कंटिन्यू बढ़ता है, जब इकोनॉमी में प्राइस बढ़ता है तो प्राइस बढ़ने के परिणाम स्वरूप किसी भी व्यक्ति का रियल वेज कम हो जाता है। ठीक है, एक दिल्ली मुंबई में कमाने वाला व्यक्ति है, डेढ़ लाख कमाता हो, बट हाई प्राइस है। ठीक है, हाई प्राइस है। ठीक है, मैंने एक दिन अमेरिका का डेटा मैं डिस्कस कर रहा था, तो अमेरिका में एवरेज वेतन है छह लाख रुपए पर महीना, छह लाख रुपए पर महीना, बट टॉयलेट का जो एक्सपेंसेस है वन डॉलर है, मतलब अस्सी रुपए एक बार टॉयलेट जाने का है। बारह सौ डॉलर की आपकी मूवी है, सॉरी बारह सौ रुपए, बारह सौ इंडियन रुपीज में। तो आप वहाँ का जो प्राइस कंपेयर करोगे, वेतन कंपेयर करोगे, तो आप कहोगे इंडिया इज द बेस्ट. ठीक है, क्योंकि वेतन आपको पाँच लाख रुपए लग रहा है, बट जब प्राइस से आप डिवाइड करते हैं तो रियल वेज वही भारतीय रुपए के बराबर आ जा रही है, क्योंकि वहाँ पर एक्सपेंसेस इतने हाई फाई हैं, वहाँ पर प्राइस वैल्यू बहुत ज्यादा है। तो मोनेटरी वैल्यू अगर आपकी हाई है, मौद्रिक मजदूरी आपकी ऊँची है, प्राइस आपका ऊँचा है, तो रियल वेज निश्चित रूप से कांस्टेंट हो जाएगा। अमेरिका में यही है, आपसे केवल एक साइड बताया जाता है कि मोनेटरी वेज इतनी है, बट आप कभी उसको प्राइस से डिवाइड करके रियल वेज निकालिएगा तो इंडिया की और अमेरिका की लगभग दोनों समान आ जाएगी।
तो इसलिए हमारे पास जो डिमांड ऑफ लेबर होता है it is determined by not monetary wage, क्योंकि मोनेटरी वेज में कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है। इसलिए इकोनॉमिस्टों ने रियल वेज के साथ इसके कॉन्सेप्ट को कंबाइन करने लगे। तो ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि रियल वेज वेरी इंपॉर्टेंट होता है इकोनॉमी में अनएम्प्लॉयमेंट या एम्प्लॉयमेंट डिटर्मिनेशन के लिए, और रियल वेज ही इकोनॉमी में एम्प्लॉयमेंट डिटर्मिनेशन को करता है, संपादित करता है। ये पॉइंट आपको क्लियर हो जाता है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आया कि why we are choosing the real wage. तो फार्मूला आपका क्या बन जाता है कि हमने बोला कि marginal physical productivity of the labour को अगर प्राइस ऑफ द कमोडिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वही मेरा वेज हो जाता है। मैंने कहा वेज प्राइस को इधर ले आते हैं तो मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्टिविटी, एक minute, marginal physical productivity of the labour equal to wage upon price. ठीक है, और इसको हम क्या कहते हैं, डिमांड ऑफ लेबर कहते हैं। तो demand of labour is the function of wage upon price. और वेज अपॉन प्राइस क्या है आपका, ये रियल वेज है। तो यानी आपका जो डिमांड ऑफ लेबर है it is function of real wage, ये रियल वेज का फलन हो गया। तो रियल वेज अगर ऊंची होगी तो डिमांड ऑफ लेबर कम होगी, और अगर रियल वेज कम होगी तो डिमांड ऑफ लेबर ज्यादा होगी। ये रिलेशनशिप बैठ जाता है। दूसरा, जो सप्लाई ऑफ लेबर है, जो हम लोग सप्लाई करते हैं, हम काम करना चाहते हैं, ठीक है, हम किसी कंपनी में तब ज्वाइन करते हैं, ये डिपेंड करता है कि वहां का रियल वेज कितना है। ठीक है, यानी it is also determined by real wage. और रियल वेज हमें ये क्या बताता है कि अगर रियल वेज ज्यादा होगी तो कोई लोग जॉब, जॉब ज्यादा करेंगे, ठीक, वहां पर काम ज्यादा करेंगे। ठीक है, एक आईएएस ऑफिसर सबसे ज्यादा रियल वेज होती है, उसमें हमको काम ठीक लगता है, लगता है कि हमारा रियल वेज ठीक है। उसी प्रकार क्या होता है, जब रियल वेज हमारा कम होता है तो हम वहां पे सप्लाई करना कम पसंद करते हैं। तो जहां पर, ठीक है, आपका demand of labour and supply of labour दोनों बराबर हो जाते हैं, वहीं पर अर्थव्यवस्था में इक्विलिब्रियम रियल वेज का डिटर्मिनेशन हो जाता है। ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो यानी आपके इकोनॉमी में जो एम्प्लॉयमेंट मार्केट का डिटर्मिनेशन करता है वो मॉनेटरी वेज नहीं करता है, बल्कि रियल वेज द्वारा डिटरमाइंड होता है। ठीक है, यानी रियल वेज ही मार्केट में सबसे सिग्निफिकेंट रोल अदा करता है और सबसे इंपॉर्टेंट या सिग्निफिकेंट रोल रियल वेज के द्वारा ही डिटरमाइन किया जाता है। ठीक है, आप आज हम क्यों बात कर रहे हैं इस बात पे, वेज पे आप बात नहीं करते हो, आप रियल वेज पे बात करते हो। तो चलिए दोनों ग्राफिकल को, ग्राफ को हम एक बार फिर से एनालिसिस करते हैं, तो देखते हैं क्या होता है।
O X and O Y, ये आपकी marginal physical productivity of the labour या डिमांड ऑफ लेबर है, ये आपकी सप्लाई ऑफ लेबर है। ठीक है, यहाँ पर मैं इस साइड में रियल वेज रख लेता हूँ और यहाँ पर आपको क्या रख लेता हूँ, demand and supply of the labour कर लेता हूँ, demand and supply of the labour कर लेता हूँ। ठीक है, इक्विलिब्रियम वहाँ पर होता है जहाँ पर demand and supply of the labour हो जाता है, वहीं पर इकोनॉमी में क्या हो जाता है, रियल वेज का डिटर्मिनेशन हो जाता है, यानी डब्ल्यू अपॉन पी का डिटर्मिनेशन हो जाता है और इतने श्रमिकों की डिमांड एंड सप्लाई हो जाती है। कितने श्रमिकों की? ये ओ एल श्रमिकों की। किसी कारण से फिर से अब देखिए यहाँ पर जो आपके कुछ प्रश्न थे कल मैंने सोचा उनको डिस्कस किया जाए। अब यहाँ पर देखिए किसी कारण से यदि रियल वेज इकोनॉमी में बढ़ जाए, देखिए रियल वेज किसी कारण से, I don't know the reason, ठीक है, बढ़ करके डब्ल्यू अपॉन पी वन हो जाती है। तो जब रियल वेज बढ़ जाएगी तो पहली चीज देखिएगा कि जो डिमांड ऑफ द लेबर है किसके द्वारा, डिमांड किसके द्वारा लेबर की की जाती है, प्रोड्यूसर द्वारा। ठीक है, demand of the labour producer करता है, ये पॉइंट याद रखिएगा, प्रोड्यूसर करता है। And supply of the labour कौन करता है, हम लोग करते हैं, हम और आप करते हैं। ठीक है, डोमेस्टिक पर्सन करते हैं, डोमेस्टिक पर्सन करते हैं। ठीक है, तो अगर रियल वेज ज्यादा होगी तो एक प्रोड्यूसर कहेगा भैया हम ज्यादा वेतन तो नहीं दे सकते रियल वेज, तो उनके द्वारा डिमांड ऑफ लेबर घट करके कितनी हो जाती है, आप इसको देखिए यहाँ पर आप ले सकते हैं कि ओ एल वन ही हो जाती है, डिमांड इतनी है, जबकि श्रमिक कितना काम करना चाहते हैं आपका देख सकते हो इतने श्रमिक कितना, सॉरी ये आपका कितने श्रमिक काम करना चाहते हैं, ओ एल टू, इतने ओ एल टू श्रमिक काम करना चाहते हैं इस मजदूरी पर, डब्ल्यू अपॉन पी वन मजदूरी पर, लेकिन प्रोड्यूसर कह रहा है कि नहीं हमको केवल ओ एल वन ही लेबर चाहिए। अर्थात इतने जो ए बी लेबर हैं, ये जो एक्सेस लेबर है, यही अनएम्प्लॉयड लेबर है, अनएम्प्लॉयड लेबर है। ठीक है, इन्हें शैक्षिक बेरोजगार कहेंगे आप। यही बेरोजगारी है जो हमारे समाज में है, आज यही क्राइसिस सबसे बड़ी है। ठीक है, तो यानी डिमांड ऑफ लेबर जो एक प्रोड्यूसर द्वारा होता है वो डिमांड ऑफ लेबर कम हो जाता है क्योंकि रियल वेज ज्यादा है, बट इकोनॉमी में सप्लाई ऑफ लेबर ज्यादा हो जाता है, जिससे डिमांड और सप्लाई के बीच में गैप जनरेट होता है और ये गैप क्या करता है, अनएम्प्लॉयमेंट को ला देता है।
इससे इंपैक्ट क्या पड़ेगा? मार्केट मैकेनिज्म काम करेगा, रियल वेज पहले से कम हो जाएगी। रियल वेज पहले से कम होगी क्योंकि सप्लाई लोग ज्यादा काम करने को तैयार हैं और प्रोड्यूसर कम डिमांड कर रहे हैं, तो रियल वेज डिक्लाइन करके W अपॉन पी टू हो जाएगी, जिसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में ए वन बी वन, देखिए sir producer demand of labour को बढ़ा देंगे, और जबकि कुछ लोग काम कहेंगे अब हम इस पे काम नहीं करेंगे, तो देखिए सप्लाई ऑफ लेबर घटेगी तो बेरोजगारी पहले से कम हो जाएगी। फिर रियल वेज और कम होगी, रियल वेज में डिमांड ऑफ लेबर बढ़ेगा, देखिए पहले से बढ़ गया, दैट इज ए टू हो जाता है, और सप्लाई ऑफ लेबर क्या होता है और घट जाता है, अब बेरोजगारी और कम हो जाती है, और अंत में फिर से हम संतुलन बिंदु W अपॉन पी पर आ जाते हैं, that is equilibrium point E, जहां पर demand and supply of the labour बराबर हो जाता है। ठीक है, तो ये आपके पास क्या होती है, अनैच्छिक वॉलंटरी, ये आपके पास अनैच्छिक बेरोजगारी है। ठीक है, यानी हमारी इच्छा नहीं है फिर भी हम बेरोजगार हैं। ठीक है, हमारी इच्छा नहीं है, फोर्स्ड अनएम्प्लॉयड है, फोर्सफुली है भाई, इकोनॉमी का सिस्टम है जिसके कारण हम रोजगार नहीं पा रहे हैं। तो जब अर्थव्यवस्था में रियल वेज ज्यादा होती है तो हमको इस प्रकार की बेरोजगारी दिखाई पड़ती है और इसमें रियल वेज ऑटोमेटिक डिक्लाइन होने लगता है, कम होने लगता है, और तब तक कम होता जाता है जब तक कि संतुलित रियल वेज पर वो W अपॉन पी पर ना पहुंच जाए। ओके, तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि अनएम्प्लॉयमेंट में क्यों अनएम्प्लॉयमेंट होता है और ये फोर्सफुली अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, ये आपको क्लियर हो गया कैसे हम इक्विलिब्रियम ई पर आते हैं। किसी कारण से सपोज दैट आपका जो किसी कारण से आपकी इकोनॉमी में मान लीजिए रियल वेज डिक्लाइन कर करके ये हो जाता किसी कारण से, that is W upon P, W upon कितना पी फोर कर देते हैं, किसी कारण से ये डिक्लाइन हो जाती है। तो यहां पर देखिए कि जो आपके प्रोड्यूसर हैं वो ज्यादा श्रमिक को मांग रहे हैं, अरे हमको चाहिए इतनी कम मजदूरी, अरे खूब ढेर सारे लाइए श्रमिक को लगा देते हैं। जहां मशीनें भी काम करती है, मशीनें हटाओ श्रमिक को लगाओ, क्योंकि श्रमिक सस्ते हैं भारत में। लेकिन लोग कहते हैं अरे यार इतने कम मजदूरी पे हम नहीं काम कर पाएंगे, तो लोगों की सप्लाई कम है और डिमांड इकोनॉमी में ज़्यादा है। तो ये जो आपके पास अनएम्प्लॉयमेंट पार्ट है, ये जो अनएम्प्लॉयमेंट आप देख सकते हो, ये ऐच्छिक बेरोजगारी, वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट है, ऐच्छिक बेरोजगारी के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, लोग कहते हैं अरे हम नहीं काम करेंगे, प्रोड्यूसर खूब मांग रहा है यार दस हजार रुपये लेगा महीने का, ठीक है ले आओ उसको, बुला लाओ।
ठीक है, तो इससे लोग कहते हैं कम लोग जॉब करना पसंद करते हैं। कम लोग जॉब पर करने का मतलब यही हुआ कि अर्थव्यवस्था में जो अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोजगारी है, वो लोग कहते हैं कि हम इतने कम वेतन पे नहीं काम करेंगे, चाहे हम खाना ठीक है अपने घर पे रहेंगे, घर पे काम करेंगे। जब रियल वेज बढ़ने लगती किसी कारण से, तो जब रियल वेज बढ़ती है तो रियल वेज बढ़ने के परिणाम स्वरूप देखिए ये रियल वेज बढ़ गई। रियल वेज बढ़ने के परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि अब प्रोड्यूसर ने डिमांड कम कर दिया देखिए श्रमिकों की, और श्रमिक ज्यादा काम करने लगे, ज्यादा काम चाहने लगे। ये देखिए ज्यादा काम चाह रहे हैं, तो अब देखिए ऐच्छिक बेरोजगारी की दर पहले से कम हो गई। जो आपके पास वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट वाला पोर्शन था वो डिक्लाइन कर गया क्योंकि रियल वेज पहले से बढ़ने लगी, और ये तब तक बढ़ती जाएगी जब तक कि हम पुनः संतुलन बिंदु ई पर नहीं आ जाते हैं। जैसे ही हम पुनः संतुलन बिंदु ई पर आ जाएँगे, जो हमारी इकोनॉमी में वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट है वो समाप्त हो जाएगा, ठीक है, और उससे अर्थव्यवस्था पुनः संतुलन में चलने लगेगी। ठीक है, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि ये जो रियल वेज है यही ऑटोमेटिक मार्केट मैकेनिज्म के अंतर्गत मूव करती है और उसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में डिटर्मिनेशन करती है equilibrium demand and supply of the labour का। तो इस तरह हमारी इकोनॉमी में श्रम बाजार में संतुलन पाया जाता है। मैंने सारी चीजों को अब बताई, अब आप अपने कंफ्यूजन्स को बताइए मेरे साथ।